ठीक है, शुरू करते हैं आज की क्लास फिर। आज एनर्जी थोड़ी कम है। सो, देखो, लास्ट क्लास में हम लोगों ने जैक से रिलेटेड जैकिंग procedures और प्रिकॉशंस वगैरह देखे थे और काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की थी, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की थी। अब जो टॉपिक्स हम लोग लेने वाले हैं वो जैकिंग के अंदर में ही आते हैं, जैकिंग के अंदर में ही आते हैं, बट जैक करने का तरीका अलग है। अब तक जो हमने जैक लगाए हैं वो AIRCRAFT के नीचे से ग्राउंड सपोर्ट दे के लगाए हैं। अब तक जो हमने जैक लगाए ना वो AIRCRAFT के नीचे से ग्राउंड सपोर्ट दे के तब जैकिंग करी है। अब जो हम जैकिंग एक टाइप की करने वाले हैं उसमें हम लोग AIRCRAFT को हवा में सस्पेंड करके रखेंगे with the help of some strings, some wire ropes, या तो चेन की हेल्प से या और जो मेथड आपको समझ में आता हो उस मेथड से। तो हम लोग अभी AIRCRAFT को हवा में पकड़ के रखेंगे, उसको स्लिंग करके रखेंगे। This is known as slinging. But उससे पहले ये जो एक छोटा सा टॉपिक है लोअरिंग AIRCRAFT ऑफ जैक्स, आप बोलोगे सर ये तो कवर हुआ नहीं है, बट बच्चों एक्चुअली में ये वाला टॉपिक भी कवर हो चुका है। जो प्रोसीजर, जो प्रोसीजर AIRCRAFT की जैकिंग के लिए यूज़ होता है उसका जस्ट रिवर्स प्रोसीजर यूज़ होता है AIRCRAFT को जैक से हटाने के टाइम पे। बस इतना सा फ़र्क है, बाकी सब कुछ प्रोसेस वही रहेगा, सारा प्रोसेस वही रहेगा। चेंज सिर्फ इतना आ जाएगा कि आपको अब वो चीज़ें रिवर्स में करनी पड़ जाएंगी। बाकी जो प्रिकॉशंस थे, डेब्री क्लियर करना, रनवे क्लियर करना, AIRCRAFT के आसपास की चीज़ें क्लियर करना, सर्किट ब्रेकर्स को देखना, सर्किट ब्रेकर्स को ट्रिप करना, नेसेसरी फ्यूजेस वगैरह, ये सब चीज़ें जो ऑलरेडी जैकिंग के टाइम पे थी वो सारी की सारी अभी लोअरिंग के टाइम पे भी होंगी, सेम प्रोसीजर है। ओके, तो हम लोग बात कर रहे थे स्लिंगिंग की। स्लिंगिंग का मतलब होता है आप किसी भी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को, जनरल सेंस में बता रहा हूँ मैं, किसी भी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को अगर रस्सी की मदद से सस्पेंड करके रखते हो हवा में, उस प्रोसेस को बोलते हैं स्लिंगिंग, स्लिंग करना। और गाइस स्लिंग एक्चुअली में बचपन में आप सभी ने खेला होगा, कुछ लोग तो अभी भी क्लास में खेलते हैं। अब मुझे बता दो स्लिंग का मतलब क्या हो सकता है, बोल दो।
झूला, बहुत बढ़िया, ठीक है। स्लिंगिंग बैग भी होता है, ठीक है। गुलेल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? गुलेल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं भैया? अबे कोई तो गैस करो, गुलेल को इंग्लिश में क्या बोलते होंगे? टॉपिक भी वही चल रहा है। स्लिंग शॉट, स्लिंग शॉट, बहुत बढ़िया। सर्च करने में इतना टाइम लगता है। सो, ये था आपको एक फिजिकल फील दिलाने का कि स्लिंगिंग का मतलब एक्चुअली में क्या हो सकता है। सो, एक तरीके से क्या होगा, आप रोप्स, एक तरीके से क्या होगा, आप रोप, रस्सी, वायर या कोई भी ऐसी सस्पेंड करने वाली चीज़ के साथ में कुछ एक पर्टिकुलर पोर्शन अटैच करोगे। जैसे कि स्लिंग्स के केस में हम लोग इलास्टिक रबर लेते हैं, स्लिंग शॉट के केस में हम लोग इलास्टिक रबर लेते हैं, और इलास्टिक रबर के साथ में नीचे की तरफ में जो बीच वाला पोर्शन है उसके अंदर हम लोग या तो, अ, प्लास्टिक का कुछ ले लेंगे या कपड़ा ले लेंगे या फिर लेदर का कुछ पोर्शन ले लेंगे और उसको अटैच करके स्लिंग शॉट की हेल्प से हम लोग खेलते थे, राइट। तो अभी ये जो स्लिंगिंग प्रोसेस है, इस सेम स्लिंगिंग प्रोसेस को हम लोग यूज़ करेंगे AIRCRAFT को हवा में सस्पेंड करने के लिए। अब कौन-कौन था जब अपने बोइंग, अ, अपने AIRCRAFT पे हम लोग एम्पेनेज सेक्शन यानी कि टेल सेक्शन लगा रहे थे, रडर लगा रहे थे और पीछे की तरफ में एलिवेटर्स लगा रहे थे। कौन-कौन था, किस किस ने देखा था? संस्कृति। और कौन था? I think किसी ने यूट्यूब या यूट्यूब क्या, अ, इंस्टाग्राम पे भी डाला होगा वो वीडियो, छोटा सा वीडियो।
चलो ठीक है, वीडियो तो देखा है। तो एक्चुअली मैं उसमें किया क्या था, हम लोगों ने वो स्लिंगिंग प्रोसेस ही था। एक क्रेन लाए थे हम लोग, क्रेन लेके आए थे, क्रेन की हेल्प से हम लोगों ने यहाँ पे ऐसे ये क्रेन का वो पूरा सेक्शन है, ऊपर वाला सेक्शन, यहाँ पे हम लोगों ने रस्सी जहाँ रस्सी जैसी बाँध दी थी, स्ट्रैप जिसको बोलते हो आप, और उसके ऊपर ऐसे विंग सेक्शन जो था अपना एलिवेटर सेक्शन, उसको हम लोगों ने किसी तरीके से सस्पेंड करके रखा हुआ था, हवा में, हवा में सस्पेंड करके रखा हुआ था। फिर हमने उसको अटैच किया था AIRCRAFT के फ्यूजलाज से। सो ये जो प्रोसेस है इसको बोलते हैं स्लिंगिंग। ये जो प्रोसेस है इसको बोलते हैं स्लिंगिंग। सिंपल सा है। अब इसमें थोड़ी बहुत टेक्निकलिटीज आ सकती है, बाकी प्रोसेस वही का वही रहेगा। बट इसमें से एक चीज़ तो हमें समझ में आनी है कि ये जो स्लिंगिंग प्रोसेस है, हम ज़्यादा टाइम तक इस प्रोसेस पे रिलाई नहीं कर सकते। हम लोग ज़्यादा टाइम तक इस प्रोसेस पे रिलाई नहीं कर सकते, बिकॉज ज़्यादा टाइम तक हम लोग किसी भी चीज़ को ऐसे सस्पेंड करके नहीं रख सकते। तो ये टेम्प्ररी इलाज है, परमानेंट इलाज नहीं है, ये टेम्प्ररी इलाज है एक तरीके से। तो जब भी आपको ऐसे छोटे पार्ट्स असेंबल करने हैं, मूव कराने हैं, तो आप तब आप स्लिंगिंग कर सकते हो। बट ध्यान रखना, आपने इस तरीके से क्रेन की हेल्प से इसको उठा तो लिया, बट इसको मूवमेंट आप नीचे की तरफ में एक रस्सी लेके जाओगे, ये जो नीचे एक बंदा होगा, it should be manually operated, इसके बिना उठाना ही नहीं इसको। तो हमेशा ही ये रस्सी से बंधा हुआ होना चाहिए और बंदा नीचे की तरफ में उसको गाइडिंग करेगा, गाइडेंस देगा या फिर डायरेक्शन देगा। तो ये चीज़ का खास ध्यान रखना है, इसके बिना नहीं करना आपको। और खासकर कोशिश इसमें ऐसी करनी है कि ये स्विंग ना करे लेफ्ट और राइट। जैसे अगर मान लो मैंने किसी चीज़ को उठाया, हवा में उठाया, तो इसके वेट की वजह से भाई अगर इसका सीजी में मेंटेन नहीं करूँगा तो ये मूव करेगा लेफ्ट और राइट स्विंग हो सकता है। स्विंग भाई स्विंगिंग और स्लिंगिंग अलग अलग है। स्विंग हो सकता है, लेफ्ट और राइट मूव करेगा या आगे पीछे मूव कर सकता है। अगर ये ऐसा करेगा तो आपके स्ट्रक्चर के ऊपर, ये जो क्रेन का स्ट्रक्चर है इसके ऊपर डैमेज हो सकता है, या तो ये ख़राब हो सकता है या टूट सकता है, स्ट्रैप गिर सकते हैं, अननेसेसरी लोड पड़ेगा, ये नीचे गिर सकता है, आपका पूरा स्ट्रक्चर डैमेज हो जाएगा। तो कोशिश करना है कि ये जो प्रोसेस है इसको बहुत ही स्लो करना है, सो दैट स्विंगिंग ना हो, सो दैट स्विंगिंग ना हो। बाकी इसके नीचे जब जो भी ऑब्जेक्ट स्लिंग करके रखा हुआ उसके नीचे कभी भी आपको मूव नहीं करना है, कोई भी मूव नहीं करेगा at any point of time, कभी भी मूव नहीं करेगा। दिनेश भाई बनने की ज़रूरत नहीं जो कि इसके क्रेन के ऊपर यहाँ पे चढ़ जाए या यहाँ पे चढ़ जाए, हवा में घूम रहा हो, ऐसा नहीं करने का। हर कोई दिनेश भाई नहीं बन सकता, उसके लिए स्पेशल टैलेंट चाहिए जो कि एक्सपीरियंस के साथ आता है। कूट कूट के भरा गया है वो टैलेंट दिनेश भाई में। भाई समझ में आया स्लिंगिंग समझ में आया?
अवनीश, अवनीश, किसी को डाउट है स्लिंगिंग में? तो आगे बढ़ूं मैं फिर। नीचे चिन्मय, ये जो नीचे आदमी रखा हुआ है ना, नीचे एग्जैक्टली नीचे नहीं, ये थोड़ा सा आगे पीछे होगा, ये डायरेक्शन देगा इसको, स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा, स्विंग होने से बचाएगा। ये जो ऑब्जेक्ट आपने सस्पेंड करके रखा हुआ है ना, इसको स्विंग होने से बचाएगा और स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा और ऊपर से डायरेक्शन प्रोवाइड करेगा जिस डायरेक्शन में आपको इसको मूव कराना है हल्का फुल्का। तो ये बंदा ज़रूरी है सुपरवाइज करने के लिए। तो अगर ये वाला टॉपिक क्लियर है, ये वाला स्लाइड क्लियर है, तो अब बात कर लेते हैं फिर हम लोग अटैचमेंट पॉइंट्स की। भाई ये तो सर आपने सिंपल फंडा बता दिया कि यहाँ पे आप वायर लगा दोगे, रोप्स लगा दोगे, इसको अटैच करके रख लोगे और लटका दोगे, इसको स्लिंग कर दोगे। बट इसको अटैच करने के क्या-क्या तरीके हैं? देखो अटैच करने के तरीके हो सकते हैं, या तो आप ये तीन लेग्स या तीन रोप्स यूज़ कर लो अपने तरीके से। ये जो तीन रोप्स हैं आप अपने तरीके से यूज़ करोगे, इंटरकनेक्टेड रोप्स होंगे। तो ये इंटरकनेक्टेड रोप्स होंगे, यानी कि ये जो ऑब्जेक्ट है आप इसके अंदर में स्लाइड कर सकते हो। ये जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है ना, आप इसके अंदर में स्लाइड कर सकते हो, कहने का मतलब ये है। बट कभी कभार क्या पता, लेट्स सपोज आपके पास में स्लिंग करने के लिए ऑलरेडी अगर पॉइंट्स बना के रखे हुए हैं, तो आपको अगर मान लो AIRCRAFT में कुछ स्लिंगिंग पॉइंट्स दे के रखे हुए हैं, जो जो कंपोनेंट आपको उठाना है या फिर पूरा AIRCRAFT ही उठाना है, तो उस पॉइंट पे आपको स्लिंगिंग पॉइंट्स पता होने चाहिए, बिकॉज वो स्लिंग पॉइंट ऐसे होने चाहिए जहाँ से आपको एग्जैक्टली लोड डिस्ट्रीब्यूट करना है और AIRCRAFT को उठाना है। अदरवाइज अगर लोड डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होगा तो AIRCRAFT डैमेज हो सकता है, या तो फिर सीजी मेंटेन नहीं होगा तो ऊपर नीचे AIRCRAFT हो सकता है, गिर जाएगा, स्लाइड कर जाएगा, बहुत ही भारी नुकसान हो जाएगा अपने को। तो यूजुअली ऐसा भी हो सकता है कि ये जो ऑब्जेक्ट है इसके ऊपर स्लिंगिंग पॉइंट्स दे के रखे हो, अटैचमेंट पॉइंट्स दे के रखे हो। लेट्स सपोज एक पॉइंट यहाँ पे, थोड़ा सा इसको हटा दूं, लेट्स सपोज ये अपनी विंग है, मान लो, जस्ट मान लो, ऐसा सिर्फ विंग के केस में नहीं, ऐसे कोई भी ऑब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ मैं जनरली। सो मान लो एक अटैचमेंट पॉइंट यहाँ दे दिया, एक अटैचमेंट पॉइंट यहाँ दे दिया अडेप्टर टाइप में, और एक अटैचमेंट पॉइंट यहाँ दे दिया। तो आपको जो रोप लेनी है ना, ऐसे तीन रोप, एक रोप यहाँ पे अटैच करोगे, एक रोप यहाँ पे अटैच करोगे और एक रोप यहाँ पे अटैच करोगे, और ये तीनों जो रोप्स हैं ये फर्दर ऊपर जाके अटैच हो जाएंगी ऐसे करके। सो एक तरीके से आपने क्या किया, फिक्स्ड पॉइंट्स बना के रखे हैं कि भैया अगर आपको इस ऑब्जेक्ट को उठाना है ना तो इसी पॉइंट पे पकड़ के उठाओ, और ये स्टैंडर्ड प्रोसीजर है, ये स्टैंडर्ड रोप्स हैं जो आपको यूज़ करनी है। अब क्यों ऐसा होता है?
अब क्यों ऐसा होता है? बिकॉज जो आप रोप्स या फिर जो आप मेथड यूज़ करने वाले हो उसका एक सेफ्टी लिमिट वाला लोड रहता है। भाई ये जो रोप है ये भी पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ लोड ही उठा सकती है। अगर उससे ज़्यादा आप इसके ऊपर लोड डालने की कोशिश करोगे तो ये रस्सी टूट सकती है, या तो ये पॉइंट्स टूट सकते हैं। हाँ, हुक टाइप होगा, हुक टाइप हो सकता है जैक, चिन में हुक टाइप हो सकता है। सो मैं बता रहा था आपको कि ये जो रस्सी है या जो ये रोप है या वायर है या फाइबर का जो भी आप यूज़ कर रहे हो उसका एक पर्टिकुलर सेफ्टी लिमिट वाला लोड है। अगर उसके ऊपर नीचे आपने कुछ किया, बेसिकली अगर आपने ऊपर किया, ज़्यादा लोड लगा दिया, तो ऑब्वियसली ये रस्सी टूट जाएगी। रस्सी टूटेगी तो आपका कंपोनेंट नीचे गिरेगा और नुकसान हो जाएगा। सिंपल से सिंपल सी बात है, कॉमन सेंस वाली बात है ये, ठीक है। अच्छा, अब एक लाइन देखो यहाँ पे जो कि कॉमन सेंस वाली, ये भी एक लाइन है। ये क्या बोल रही है कि before moving a main plane the opposite main plane must be supported with trestles to attach a sling. Some aircraft have special slinging points with threaded holes in the airframe. जैसा कि मैंने आपको बोला, यहाँ पे आप स्क्रू टाइप बना दो, थ्रेडेड होल्स बना दो, उसके अंदर यहाँ पे एक लेट्स सपोज ऐसा कर दो कुछ, मान लो ऐसा कर दो, दो एक ऐसे आपने क्या किया, आ, ये एक बोल्ट है और यहाँ पे आपने एक तरीके से इसके ऊपर रस्सी बांध के रखी हुई है, क्योंकि रस्सी इसके ऊपर अच्छे से बन जाती है, तो आपने इसके ऊपर रस्सी बांध के रख दी है, ये रोप इधर पे ऐसे अटैच करके रख दी है। बाकी यहाँ पे थ्रेड्स बने हुए हैं, ये ये थ्रेड्स बने हुए हैं। अब आपका AIRCRAFT है, ये AIRCRAFT का सरफेस है, बट उसके अंदर में यहाँ पे आपने होल्स दे के रखे हुए हैं। तो ये जो पर्टिकुलर है अंदर में भी थ्रेड होंगे, इंटरनल थ्रेड्स, यहाँ पे इंटरनल थ्रेड्स होंगे। तो जैसे नट बोल्ट टाइट करते हैं वैसे इसको भी टाइट कर दो यहाँ पे, तो ये भी एक हुक हुक पॉइंट हो गया, अटैचमेंट पॉइंट हो गया। तो उस वाले थ्रेडेड पॉइंट की बात कर रहा है वो। हाँ, तो स्लिंगिंग करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि भैया जिस ऑब्जेक्ट को आप स्लिंग कर रहे हो, एक साइड से अगर आप स्लिंग अटैच कर रहे हो तो दूसरी साइड में आपका वो पॉइंट जैक पे रहना चाहिए, यानी कि ट्रेसल पे होना चाहिए, यानी कि आपको एक सपोर्ट मिनिमम मिलते रहना चाहिए उस टाइम पे, जब तक आपने कंप्लीटली स्लिंग नहीं कर दिया है। फिर जब आप स्लिंग लगा रहे हो, स्लिंग हटा रहे हो, ऊपर हटा रहे हो, किसी ऑब्जेक्ट को सस्पेंड कर रहे हो, तो नीचे जो भी चीज़ें रखी हुई हैं उनको हटाओ। That area should be clear, वो एरिया को क्लियर कर दो सो दैट स्विंगिंग की वजह से पर्टिकुलर डिवाइस को या ऑब्जेक्ट को डैमेज ना हो। या एयर फ्रेम हुआ, इंजन हो गया, जनरली इंजन को हम लोग ऐसे सस्पेंड करते हैं, इंजन हो गया या फिर विंग सेक्शन हो गया, या और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। डोर्स, ट्रेसल्स, ट्रेसल्स फिक्स, अरे श्वेता ट्रेसल्स फिक्स का मतलब होता है कि एक ज़मीन पे वो फिक्स हो जाते हैं, एक जगह पे वो रख सकते हो आप उसको, बट वो सपोर्ट, भाई उसका सपोर्ट कैसे रहेगा पता है? अगर इसी चीज़ का ये ट्रेसल है, मान लो ये ट्रेसल है, अगर मैं इसको दूसरी साइड से देखता हूँ, लेफ्ट और राइट साइड से अगर मैं देखूंगा तो कुछ इस तरीके का दिखेगा मेरे को, ये ऐसे करके दिखेगा, ये ऐसे करके, ये सपोर्ट के लिए।
ये या पे या फिर यहाँ पे लेग्स बना दो, ऐसे करके लेग्स बना दो, तो आपको सपोर्ट मिल जाएगा। ये ऐसे इस तरीके से फिक्स्ड है, मतलब इसको मूव नहीं कर पा रहे हो आप। बाकी जब आप स्विंग कर, जब स्लिंगिंग करोगे ना तो ऑब्वियसली ये ट्रेसल्स को तो हटाना पड़ेगा, क्योंकि क्या पता गलती से हमारा स्विंग होते हुए यहाँ पे ऑब्जेक्ट टच हो जाए और डैमेज करेगा उसको फिर। फाइन, सो अगर ये चीज़ क्लियर है तो फिर और आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, और ये हमारी स्लाइड होगी सफ़ेद। तो देखो गाइस, LIFTING TACKLE, ये जो पॉइंट है ना, LIFTING TACKLE, ये जो टॉपिक चल रहा है, इसमें अलग-अलग टाइप के मटेरियल के बारे में डिस्कशन करके रखा हुआ है जिससे आप स्लिंगिंग कर सकते हो। मनोज को कुछ भारी डाउट आया इसलिए बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है लिखने में। बोल ले भाई मनोज, क्या बोल, डायरेक्ट ग्राउंड से कैसे उठाएगा? डायरेक्ट ग्राउंड से कैसे उठाएगा? मतलब कंपोनेंट ग्राउंड पे रख दिया और फिर स्लिंगिंग कर रहे हो भाई तुम। हम जो कंपोनेंट्स की बात कर रहे हैं मनोज, वो कंपोनेंट AIRCRAFT के कंपोनेंट्स है भैया। अगर उसको ज़मीन पे रखोगे तो आप खुद सोच लो कि क्या भारी मिस्टेक कर रहे हो आप। एक तो वैसे ही हम लोग एविएशन इंडस्ट्री में जो हवा में रहने वाले हैं और आप ज़मीन की बात करते हो। एनीवेज जोक्स अपार्ट, देखो ज़मीन पे नहीं रख सकते हैं क्योंकि ज़मीन पे रखने से क्या होगा, पेंट्स जो अगर पेंटेड सरफेस है तो ख़राब हो सकता है, पेंटेड सरफेस स्क्रैचेस आ सकते हैं, डैमेज हो सकता है, स्ट्रक्चरल डैमेज हो सकता है, ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है हमारे साथ में। और इनफैक्ट क्या पता आपको स्लिंग करने के लिए नीचे से कोई जगह ही ना मिले रोप डालने के लिए, तो आपको वो मिनिमम उठाना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो उठाने के लिए आप जैक, जैकिंग से उठाओ या ट्रेसल्स की हेल्प से उठा लो, बट एक बार आपको रोप लगानी है तब तक तो आपको ट्रेसल्स लगा के रखने हैं। फिर जब आपने स्लिंग करोगे, जब आप उस ऑब्जेक्ट को उठा, उठाओगे तो फिर ट्रेसल्स हटा दो वहाँ से। और यहाँ पे चिन्मय, यहाँ पे उस बंदे की ज़रूरत पड़ती है जो कि मैंने आपको बताया था ना, रोप पकड़ के नीचे खड़ा रहता है, क्योंकि वो डायरेक्शन देगा। आप लोगों ने स्लिंगिंग देखी नहीं है, आप लोग उस दिन थे नहीं ना कैंपस में, इसलिए ऐसा है, अदरवाइज एकदम क्लियर हो जाता है ये पार्ट।
बट इसमें टफ या डिफ़िकल्टी वाली कोई बात ही नहीं है यार। हाँ डिफ़िकल्टी वाली बात ही नहीं है इसमें, तो ईजी है। चलो देखो लिफ्टिंग टैकल, अब इसमें कुछ कुछ चीज़ें बता के रखी हुई, प्रिकॉशंस बता के रखी हुई। टैकल का मतलब वही स्लिंगिंग या फिर जो हमने वायर वगैरह यूज़ कर रहे हो, फाइबर रोप यूज़ कर रहे हो, ये फलाना डिम का चेंज वगैरह, ये सब वही चीज़ आती है, लिफ्टिंग टैकल में ही आता है। तो उससे रिलेटेड प्रिकॉशंस है। प्रिकॉशंस क्या बोलते हैं, जो कि कॉमन सेंस वाली बात है। Do not exceed the safe working load, यानी कि एस डब्ल्यू एल से ऊपर नहीं बढ़ाना है। Do not leave a suspended load unattended at any time, unattended नहीं छोड़ना है उसको सस्पेंड करके, यानी कि आपने बोला कि चलो आज अभी सस्पेंड करके रख देता हूँ, लंच के बाद आऊँगा तो वापस लगा दूंगा कंपोनेंट को। सिनेरियो कैसा है कि आपको AIRCRAFT के ऊपर कुछ एक पोर्शन लगाना है, लेट सपोज आपको इंजन लगाना है, तो आपने क्या किया, इंजन को स्लिंग करके रख लिया, तो इंजन उठा दिया आपने और अब बोल रहे हो कि नहीं अब तो भूख लग रही है, लंच करते हैं, लंच करने के बाद में वापस आएंगे तब, तब इसको हम लोग अटैच करेंगे। बट ऐसा नहीं करना है आपको, उसको अनअटेंड छोड़ के जाना नहीं है। फिर do not work और walk under a suspended load, simple सी बात है। Do not tow the hoist at greater than walking pace, यानी कि अगर आपको चीज़ें मूव करानी है या फिर लिफ्टिंग करा के आपको वो पर्टिकुलर क्रेन को मूव कराना है तो वॉकिंग पेस से ज़्यादा आपको स्पीड रखनी नहीं है उसकी। Do not tow the hoist other than by hand when a load is suspended from the lifting hook. Do not allow the load to swing. Do not use, do not use a hoist और क्रेन ऑन सॉफ्ट ग्राउंड। भाई कॉमन सी बात है, अगर सॉफ्ट ग्राउंड रहेगा तो क्रेन नीचे की तरफ धंस सकती है, तो डैमेज हो सकता है। Do not use a crane और hoist if the lifting tackle show sign of damage, यानी कि वायर में या फिर फाइबर रोप के अंदर कुछ डैमेज दिखती है आपको कि वो लायक नहीं है, काम के लायक नहीं है, तो ऑब्वियसली आप वो यूज़ करोगे ही नहीं। और उसको डिस्पोज करने का भी एक तरीका है, उसको आप ऐसे नहीं फेंक सकते हो। आपको वो जो रोप है जो ख़राब हो चुकी है ना, उसको छोटे छोटे पीसेस करके फिर फेंकना है, ताकि वो वर्केबल कोई यूज़ ना कर सके उसको। ऐसा ऐसा नहीं कि रोप बड़ी सी रोप थी, आपको लगा कि अब ये काम नहीं आएगा तो इसको फेंक दो कचरे में, या ऐसे ही फेंक दो, ये डिस्पोज कर दो। बट ऐसा डिस्पोज नहीं करना, क्योंकि कोई दूसरा बंदा उसको यूज़ करने के चक्कर में होगा, उसको लगेगा सही है, वो उठा लेगा उसको, सही कर यूज़ करने की कोशिश करेगा, उसको पता ही नहीं है प्रिकॉशंस वगैरह लेने कि नहीं लेने, और कर लेगा अपना डैमेज। तो एनी टाइम वो हैजार्ड है। ओके, वही सारी चीज़ें लिखी हुई जैसे कि वायर रोप है, लिफ्टिंग टैकल के अंदर वायर रोप और चेन्स, फाइबर रोप, ये अलग अलग तरीके हैं जिस तरीके से जिससे आप हॉइस्टिंग कर सकते हो या फिर स्लिंग कर सकते हो। बाकी इसमें थोड़े बहुत छोटे मोटे पॉइंट्स लिखे होंगे, वो देख लेना, जैसे प्रिकॉशंस वगैरह क्या लेने हैं, ग्रीसिंग वगैरह होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, सेफ्टी वगैरह क्या ध्यान रखना है, कोरोजन होगा या नहीं होगा, चेन्स के ऊपर वो देखना है, सॉकेटिंग के लिंक्स को अच्छे से चेक कर लेना, ये सारी चीज़ें इसके अंदर लिखी हुई हैं।
कम ऑन बॉय। अब आते हैं हम लोग पार्किंग और mooring की तरफ। भाई पार्किंग हमें AIRCRAFT की तब करनी होती है जब हमें AIRCRAFT को थोड़े स्टिपुलेटेड टाइम से ज़्यादा टाइम तक स्टोर करके रखना है। और जनरल स्टोरेज टाइम होता है दस दिन, तीस दिन या नब्बे दिन। तो उससे रिलेटेड अलग-अलग प्रोसीजर्स हैं, अलग-अलग काम है जो आपको करने पड़ेंगे, अलग-अलग चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बट पार्किंग के टाइम पे आपको ये ध्यान रखना है कि अगर छोटा AIRCRAFT है और बड़ा AIRCRAFT है, अगर छोटा AIRCRAFT है तब तो आप उसको हैंगर में स्टोर करके रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वो हैंगर के अंदर आ जाएगा। तो एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस भी होंगे ना तो भी आपके AIRCRAFT को ज़्यादा डैमेज नहीं होने वाला है। यूजुअली वो सिर्फ कोल्ड कंडीशंस और हॉट कंडीशंस के इफेक्ट में आने वाला है। बट अगर आपका AIRCRAFT बड़ा है जो कि आप हैंगर में स्टोर करके नहीं रख सकते हो, तो आपको उस AIRCRAFT को बाहर स्टोर करना पड़ेगा। अब भैया बाहर स्टोर करना है, बाहर एटमॉस्फेयर है, कंडीशंस कैसी भी हो सकती है, आपने ज़्यादा टाइम तक स्टोर करके उसको रखना है तो उसके ऊपर हवा भी चल सकती है, बारिश हो सकती है, धूप होगी, ठंडी होगी, बरसात होगी, मतलब बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे वेदर कंडीशन से वो गुजरेगा। अब उस कंडीशन में मान लो आपको वह वापस से ही वो AIRCRAFT को यूज़ करना है, फिर से उसको सर्विसिंग में डालना है, तो ऐसी कंडीशन में जहाँ पर उसको बारिश हो रखी है, पूरे AIRCRAFT की धज्जियाँ उड़ रखी है, कोरोजन हो रखा है, जॉइंट्स हो गए या हिंजेस हो गए, वहाँ पे ग्रीसिंग ख़त्म हो चुकी थी, प्रिवेंटिव फ्लूइड्स आपने यूज़ नहीं करे थे तो वहाँ पे जंग लग गई है, वो पॉइंट्स अभी कमज़ोर पॉइंट हो चुके हैं, इंजन के टर्म्स में वहाँ पे पानी भरा हुआ है पूरा, और जो नट बोल्ट है उसके अंदर में भी जंग लगा हुआ है, तो ऐसे कैसे काम चलेगा बताओ। इसीलिए जब भी हमें ज़्यादा टाइम तक स्टोर करके रखना है तो AIRCRAFT को अगर बाहर रखना है या अंदर रखना है, उससे रिलेटेड प्रोसीजर्स हैं कुछ, वो हमें फॉलो करने चाहिए। जैसे कि इंजन, जैसे कि इंजन, इंजन को हमें कवर करके रखना है। अब कवर उसका किस तरीके से होता है, हो सकता है, या तो उसको एयर टाइट सील कर दो, अगर काफ़ी ज़्यादा टाइम तक रख रहे हो तो एयर टाइट सील कर दो और उसके अंदर में कुछ ऐसा केमिकल डाल दो जो कि वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा, वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा। जैसे वो पुड़िया आती है ना, नए नए बैग होते हैं या जूते खरीदते हो आप, उसके अंदर में एक छोटी सी पुड़िया आती है, वो एक्चुअली में वो जो पानी होता है या जो मॉइस्चर है उसको एब्जॉर्ब करके, हाँ सिलिकॉन जेल, सो उसको एब्जॉर्ब कर लेती है सो that water के कंटेंट ना हो एटमॉस्फेयर के अंदर।
Silica gel.
सो वैसा ही आप इंजन के केस में भी कर सकते हो। या फिर अगर आपको वैसे स्टोर नहीं करना है, अगर आपका मेंटेनेंस मैनुअल बोलता है कि अभी इसको ऐसे स्टोर नहीं करना, आपको दूसरे तरीके से स्टोर करना है, तो आप या तो इंजन इनलेट को कवर कर दो, और इंजन एग्जॉस्ट को कवर कर दो। फिर अगर और बड़ा इंजन है तो आपको वो जो उसके आ, कुछ सेक्शंस होते हैं जैसे ब्लीड पोर्ट होते हैं उनको भी कवर करना है, उसके ऊपर भी ब्लैंकिंग करनी है। फिर कुछ प्रोब्स भी निकले हो सकते हैं इंजन में से, उसको भी आपको ब्लैंकिंग करके रखना है, यानी कि प्रॉपर केयर आपको देखनी है। उसके बाद में अगर आपको AIRCRAFT को हवा में, जैसे कुछ ऐसी कंडीशंस होती है जहाँ पे हवा तेज़ चलती है, एक मिनट, क्या है ये किंगफिशर के AIRCRAFT पार्कड है मुंबई एयरपोर्ट पे, उसका केयर कौन रखता है क्या पता यार, कंपनी बंद पड़ी हुई है, अब क्या पता कौन यूज़ करता है उसको। कितने पड़े हुए, मैं तो देखा नहीं मुंबई में। कंपनी बंद पड़ी हुई है उसको तो कौन कौन देख रहा होगा उसकी मेंटेनेंस क्यों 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 करेगा जब किसी को पता ही है कि वो AIRCRAFT अभी यूज़ में आने वाला ही नहीं है। तो पता नहीं बाबा, या तो किंगफिशर पे कर रहा होगा कि नहीं अभी हम लोग हवा को हवा में फिर से उड़ेंगे तो हमारे AIRCRAFT को बचा के रखना, क्या पता विजय माल्या फिर से इस उम्मीद में हो। तो बेसिकली ये जो AIRCRAFT आते हैं ना, ऐसे ख़रीदते हो कम हो तुम लोग, लीज पे ज़्यादा लेते हो AIRCRAFT को। तो जिस बंदे ने ख़रीदा या जिस बंदे ने लीज पे लिया उसकी गारंटी है, उस, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो मेंटेन करके रखेगा उस चीज़ को। सो कंसर्न एयरलाइन ही करेगी और कोई दूसरा बंदा क्यों करेगा यार। अरे उनकी तो कंट्री भी लीज पे ही है यार, भीख में दी हुई कंट्री है, ऐसा बोलना नहीं चाहिए, पर ये रिकॉर्ड में आ गया, अब क्या करें, विपक्ष की चाल है ये सब। <laughs> चलो ठीक है गाइस, हम लोग अपने काम पे आते हैं। हाँ मैं बता रहा यार, ऐसे ना फिर बीच में क्या है पूरा रिदम बिगड़ जाएगा ना, तो कुछ पॉइंट्स भूल जाऊंगा मैं, और क्योंकि मैं ये चीज़ पढ़ नहीं रहा हूँ तो इसमें से पॉइंट्स अगर मिस हो गए तो मिस हो ही जाएंगे फिर, ठीक है। तो अभी थोड़ा कोशिश करो कि बीच में कम डिस्टर्बेंस डालो। हाँ सो मैं आपको बता रहा था कि हाँ AIRCRAFT को अगर हमें लेट्स सपोज ऐसी कंडीशंस होती हैं जहाँ पर AIRCRAFT पार्कड है, वहाँ पर हवा तेज़ चलती है और उसके वेदर कंडीशंस ऐसे कि एक साइड से हवा चलती है, तो आपको AIRCRAFT को हमेशा ही हेड विंड में पार्क करके रखना है।
हेड विंड यानी कि जहाँ से हवा आ रही है ना, जहाँ से सामने से हवा आ रही है, AIRCRAFT को नोज कंडीशन उसी नोज का डायरेक्शन हेडविंड में डालना है। हेडविंड में यानी कि अगर मान लो हवा यहाँ से लेफ्ट टू राइट आ रही है तो आपको AIRCRAFT को यहाँ पे नोज रखना है इस तरीके से, तब आप पार्क करोगे। ये नोज सेक्शन होना चाहिए AIRCRAFT का, ये नोज सेक्शन होना चाहिए। अब अब पूछो क्यों, क्यों, क्यों ऐसा करना चाहिए अपने को कि मान लो अगर हमने AIRCRAFT को ऐसे पार्क कर दिया और हवा यहाँ से आ रही है, सोचो अभी उसमें कंडीशन में क्या प्रॉब्लम आ सकता है, सोचो ज़रा क्या प्रॉब्लम होगी, कोई गेस कर सकता है क्या कंडीशन, क्या प्रॉब्लम आ सकती है अगर हमने AIRCRAFT को ऐसे पार्क किया और हवा यहाँ से आ रही है, राइट साइड से हवा आ रही है, सामने से हवा नहीं आ रही है। कोई लिखता है फिर लिखते लिखते गायब हो जाता है यार, ऐसे कैसे चलेगा। चलो देख लो, मैं ही बता देता हूँ फिर। अगर हमने AIRCRAFT को इस तरीके से पार्क करके रखा हुआ है जहाँ पे कि हेड विंड नहीं आ रही है, जहाँ की साइड विंड आ रही है, इस साइड से, साइड से विंड आती है, तो उससे प्रॉब्लम क्या होगी बच्चों, एक तो फ्यूजलाज का जो एरिया है, एक्सपोज्ड एरिया, वो बढ़ चुका है। ये इतना एरिया आपका एक्सपोज हो, हो रखा है। अगर हेडविंड होती तो आपका सिर्फ इतना एरिया एक्सपोज होता, इतना एरिया, ये इतना डिस्टेंस, इतने बीच का एरिया आपका एक्सपोज होता, बट अभी एरिया एक्सपोज होना बढ़ चुका है, यानी कि इसकी वजह से जो AIRCRAFT के ऊपर फोर्स लगेगा वो बढ़ गया है। AIRCRAFT के ऊपर जो फोर्स लगेगा वो बढ़ गया। फोर्स का मतलब होता है लोड, यानी कि लोड बढ़ गया AIRCRAFT के ऊपर। और अगर अनडिस्ट्रीब्यूटेड लोड है, अनइवन लोड है, तो ऑब्वियसली AIRCRAFT को ट्विस्ट कर सकता है या AIRCRAFT के ऊपर स्ट्रक्चरल डैमेज कर सकता है। और एक चीज़ देखो, ये जो टेल सेक्शन है, ये टेल सेक्शन भी इसके साथ में एग्जैक्टली वैसे ही है जैसे कि विंग के नीचे से हवा आती है। तो अगर मैंने AIRCRAFT को ऐसे पार्क करके रखा हुआ है तो ऑब्वियसली इसके ऊपर एक फोर्स लगाएगा वो इस डायरेक्शन में, तो ये AIRCRAFT को इस डायरेक्शन में ऐसे करके धक्का मारने की कोशिश करेगा, है ना, क्योंकि AIRCRAFT का सीजी कुछ इस डायरेक्शन में आपने लिफ्ट लगा दिया, सो एक मोमेंट जनरेट हो गया, मोमेंट जनरेट हो गया तो AIRCRAFT को इस डायरेक्शन में ऐसे रोटेट करने की कोशिश करेगा वो। और अगर आपने ब्रेक्स लगा के रखी हुई हैं, प्रॉपरली उसको जैक करके रख, प्रॉपरली जैक करके रखा हुआ है, या फिर आपने उसको रस्सियों से बांध के रखा हुआ है, तो AIRCRAFT का स्ट्रक्चरल डैमेज होना एकदम पॉसिबल है, लाजमी है, वो तो होगा ही होगा, ये फिक्स है। तो ये चीज़ दिमाग में बिठा लो। और एक चीज़ जो दिमाग में बिठाने वाली है कि भैया अगर मैं किसी AIRCRAFT को स्टोर करके रख रहा हूँ ज़्यादा टाइम तक, तो ये जो कंट्रोल सर्फेसेज है ना, खासकर ये कंट्रोल सर्फेसेज का मुझे बहुत ध्यान रखना है यार, ये कंट्रोल सर्फेसेज ख़राब नहीं होने चाहिए। तो बेटर होगा कि मैं इन कंट्रोल सर्फेसेज को लॉक करके रख दूँ।
इनके मूवमेंट को लॉक करके रख दो। सो, इनका मूवमेंट आपको लॉक करके रखना है कंट्रोल सरफेसेस का। फिर इनका जो हिंज पॉइंट है, इसके हिंज पॉइंट को कंटिन्यूसली मॉनिटर भी करना है कि इसके ऊपर कहीं जंग तो नहीं लग रही है या ये डैमेज तो नहीं हो रहा है। सो, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी इस केस में, AIRCRAFT की स्टोरेज में। और क्या कर सकते हो, और क्या कर सकते हो बताओ। हाँ, ब्लैंकिंग करो फिर जितने भी पोर्ट्स आपको दिखते हैं, जैसे कि आपके पास में पिटॉट स्टैटिक ट्यूब है और, और भी जो प्रोब्स बाहर निकले रहते हैं AIRCRAFT के, उसको भी आपको ब्लैंकिंग करनी। ब्लैंकिंग का मतलब होता है बच्चों उसको कवर कर देना। अब कवर आप किसी भी चीज़ से कर सकते हो, या तो टेप से ब्लैंक कर दो, या फिर पॉलीथीन लगा के फिर टेप लगा दो ऊपर से, या फलाना ढिमका। ब्लैंकिंग कैप्स भी आते हैं अलग से, जो कि डेडिकेटेड कैप्स होते हैं, डेडिकेटेड कंपोनेंट्स होते हैं ब्लैंक करने के लिए, वो भी लगा सकते हो आप। सो ब्लैंकिंग करके रखनी है। ऊपर से जो इंजन स्टोरेज है उसके अंदर में भी आपको ध्यान रखना है कि भैया अगर मैं इंजन को स्टोर करके रखना हो, AIRCRAFT को स्टोर करके रखना हो, तो उसके अंदर कितना मिनिमम फ्यूल रहना चाहिए या फ्यूल नहीं रहना चाहिए, टंकी खाली करके रखनी है या टंकी भरी रखनी है, बिकॉज उसकी वजह से वेट का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। कंट्रोल सर्फेसेस को क्या कवर करोगे? लेकिन मैं कंट्रोल सर्फेसेस को कवर क्या करना है, वो तो आप बाद में भी क्लीन कर सकते हो ना। हाँ, अगर कवर करना है तो तुम्हारी इच्छा, कवर कर सकते हो। बाकी ऐसा जो इतना बड़ा सरफेस एरिया उसको कैसे कवर करोगे, मतलब कवर करने का कोई सेंस मीनिंग भी नहीं उठता ना उसके ऊपर, तो वो तो सिंपल सा सरफेस एरिया सरफेस है, उसको बाद में अगर गंदा भी हो जाएगा तो क्लीन कर देंगे अपन, वो ज़्यादा इशू नहीं है उसमें। इशू ऐसी लोकेशंस पे आता है जहाँ पे कि मूवमेंट होने वाला है, जहाँ पे कि आपके पास में मैकेनिकल पार्ट्स हैं, प्रॉब्लम उन जगहों पे आती है। जैसे इंजन है, इंजन के अंदर कितने सारे मूवेबल पार्ट्स हैं, अगर वहाँ पे प्रॉब्लम आई तो ज़्यादा दिक्कत खड़ी हो जाएगी। फिर AIRCRAFT जो कंट्रोल सर्फेसेस है उसके हिंजेस में प्रॉब्लम आती है ज़्यादातर। बाकी अगर मान लो आपका जो कंट्रोल सरफेस है जैसे एलिरॉन्स है, एलिवेटर्स है, अगर इसके ऊपर धूल जम जाती है तो आप जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर है मेंटेनेंस मैनुअल के हिसाब से आप उसको कर दो। कोरोजन, कोरोजन, कोरोजन क्यों होगा बेटा? चिन्मय, ये जो कंट्रोल सर्फेसेज है ना, आजकल ये कंट्रोल सर्फेसेज ऐसा नहीं है कि आपके स्टील के बने हुए हैं या फिर इन सब चीज़ों के बने हैं। भाई ये जो है एक तरीके से अभी कार्बन फाइबर के बन रहे हैं, वो भी हनीकॉम्ब स्ट्रक्चर में मोस्टली। तो आप जो मटेरियल यूज़ कर रहे हो ना उसके बेसिस पे इनमें कोरोजन के चांसेस कम होते हैं। बट हाँ, फिर भी अगर ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टाइम तक स्टोर करना है तो आप AIRCRAFT को फिर हैंगर में ही रखो उसको, और कवर करना है तो कवर कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। It depends on you man.
बट फिर रेगुलर इंस्पेक्शन भी करते रहना है, जो भी चीज़ आपने स्टोर करके रखी है उसका रेगुलर इंस्पेक्शन भी ज़रूरी है। और बीच बीच में आपको इंजन से रिलेटेड ग्राउंड रन भी देना पड़ सकता है, देना पड़ सकता है कि देना ही होता है, ग्राउंड रन भी देना होता है बीच बीच में, अगर ज़्यादा टाइम के लिए आपने स्टोर करके रखा हुआ है तो। सो इंजन से रिलेटेड मैं बता रहा था कि आपको उसके अंदर फ्यूल या हाइड्रोलिक फ्लूइड ये कितना होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, और corrosion preventive fluid CPF, corrosion preventive fluid CPF एक टाइप का फ्लूइड आता है जिसको डालने से कोरोजन नहीं होता है, और ये जनरली हाइड्रोलिक्स के केस में हम लोग यूज़ करते हैं। तो सीपीएफ आपको डाल के रखना है, फिर ग्रीसिंग करनी है हिंजेस की, ये सारे प्रिकॉशंस आपको देखने देखने पड़ेंगे, ठीक है। बाकी वही सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी होंगी, अब उससे ज़्यादा पता नहीं क्या बोल सकते हैं अपन यार। देखो ये सब पढ़ लिया अपन ने, ये सब हो गया है, आ, ये सब हो गया यार यहाँ से। ये अचानक से क्वांटिटी कैसे कम हो गई। नेक्स्ट देखो मूरिंग। मूरिंग का मतलब होता है आप AIRCRAFT को बांध के रख दो, और जनरली ये जो मूरिंग एंगल है ये 45 डिग्री का रहता है। जनरली ये जो आपको एंगल दिख रहा है ना, ये ये जो इस जिस तरीके से आपने रोप्स लगा के रखे हुए हैं, बांध के रखे हुए हैं, ये यूजुअली जनरली 45 डिग्रीज पे हम लोग रखते हैं इसको। सो मूरिंग पॉइंट्स होंगे जहाँ पे आपको पता होगा कि यहाँ से आपको किस टाइप का रोप यूज़ करना है, किस टाइप का फाइबर यूज़ करना है, और उसकी स्ट्रेंथ वगैरह कितनी होनी चाहिए, थिकनेस वगैरह क्या होनी चाहिए, और लोकेशंस अवेलेबल होंगी आपको। ये जैसे यहाँ पे एक लोकेशन आपको गिवन है, तो यहीं पे पकड़ के आपको मूरिंग करनी है, बाकी और दूसरे पॉइंट्स पे आपको मूरिंग नहीं करनी है, ये ध्यान रखना। और ये जनरली हम लोग तब करते हैं जब ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टाइम तक हम AIRCRAFT को स्टोर करके रखना चाहते हैं तब। और इनफैक्ट अगर हाई विंड कंडीशंस आती हैं तब भी हम लोग AIRCRAFT की मूरिंग करके रख सकते हैं, ठीक है। वैसे टाइप की सिचुएशंस में हम लोग AIRCRAFT की मूरिंग करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड, चलो अभी नेक्स्ट स्लाइड में नहीं पढ़ेंगे हम लोग, अभी नेक्स्ट क्लास में पढ़ लेंगे इसको, फिर अब नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे इसको। अब आज थर्सडे, मिलते हैं मंडे को। बाकी आप ये स्लाइड, ये वाला जो स्लाइड है, स्लाइड नंबर थर्टीन, ये भी पढ़ोगे ना तो भी ईजी है यार, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है इसके अंदर। इसको कवर कर लेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, स्मॉल AIRCRAFT, लार्ज AIRCRAFT. चलो फिर ठीक है गाइस, धन्यवाद, थैंक यू सो मच.